दोस्तों अभी mdt token measurable data token की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस ऑलमोस्ट फाइव सेंट से ऊपर देखने को मिल रही है। अच्छा खासा रिट्रेसमेंट इसकी प्राइस में देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर इसके प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करें, कौन से एरियाज है जो आपके लिए एंट्री पॉइंट्स हो सकते हैं और ऊपर की तरफ कौन से टारगेट्स हो सकते हैं as a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से, सारी चीज़ों के बारे में बात करें इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX ऐप डाउनलोड करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का Ethereum as a sign up bonus और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी यहाँ पर एथेरियम अर्न कर सकते हैं। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ से डाउनलोड करेंगे तभी आपको ये साइन अप बोनस देखने को मिलेगा। अभी इसकी प्राइस ऑलमोस्ट सिक्स सेंट के अराउंड चल रही है। अच्छा, यहाँ पर रिट्रेसमेंट नीचे की तरफ देखने को मिल रहा है। डेली क्लोजिंग की बात करें तो प्रीवियसली यहाँ पर इसने सेवनटीन सेंट वाला एरिया टच किया था, वहाँ से लगातार रिट्रेसमेंट हमें नीचे की तरफ देखने को मिल रहा है। यहाँ पर इसने प्रीवियसली ऑलमोस्ट फाइव सेंट वाला एरिया टच किया और उससे ऊपर थोड़ा सा इसने मेंटेन किया और एक स्टेबिलिटी इसकी प्राइस में देखने को मिल रही है। दो बार एक अच्छा मूवमेंट भी यहाँ पर लिया था, लेकिन यहाँ पर इसको रिजेक्शन देखने को मिला। तो अभी एक अच्छी खासी डिप यहाँ पर निकल के आ रही है, एक अच्छा डाउन खासा डाउन ट्रेंड यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ऑलमोस्ट फोर सेवन वाला एरिया टच किया था, वहाँ से almost ten to twelve percent sorry twenty percent के समथिंग का एक अच्छा बाउंस बैक लिया और वहाँ से वापस यहाँ पर uh, नीचे की तरफ इसकी प्राइस देखने को मिल रही है। तो एक सपोर्ट एरिया की अगर बात करें तो यहाँ पर 200 डे का मूविंग एवरेज जो है ऑलमोस्ट 0.056 वाला एरिया, ये वाला एरिया इसको सपोर्ट निकल के आ रहा है यहाँ पर। तो अभी 6-7 दिन से इस एरिया से ऊपर ये क्लोज करने, इससे ऊपर क्लोज किया इसने, डेली क्लोजिंग जो है इससे ऊपर क्लोज की है, क्योंकि यहाँ पर फोर सेवन वाला एरिया टच किया था, वहाँ के बाद थोड़ा मूवमेंट देखने को मिला था, उसके बाद थोड़ा रिट्रेसमेंट था, उसके बाद अभी इस एरिया से ऊपर इसकी डेली क्लोजिंग देखने को मिल रही है। वीकली मूविंग एवरेज की बात करें तो 50 डे का जो 50 मूविंग एवरेज है वीकली, वो भी यहाँ पर 56 वाला एरिया निकल के आ रहा है, 0.056 वाला एरिया। तो दोनों में यहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट एरिया निकल के आ रहा है। वीकली क्लोजिंग जो है वो भी यहाँ पर इससे ऊपर हमें देखने को मिल रही है। दो वीक यहाँ पर तीन बार इसने ट्राई किया था, इस एरिया को हिट किया, और वीकली क्लोजिंग की अगर बात करें तो वो भी यहाँ पर फाइव सिक्स से ऊपर देखने को मिल रही है। तो ये सपोर्ट एरिया इसने मेंटेन किया हुआ है। और अगर यहाँ पर एंट्री की बात करेगा आपकी, तो यहाँ पर प्रीवियसली देखिए इसने ऑलमोस्ट सेवन वन वाला एरिया टच किया, उसके पहले यहाँ पर सेवन सिक्स वाला एरिया टच किया और वापस रिट्रेसमेंट हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर देखिए अगर नीचे की तरफ थोड़ा सा और अगर प्राइस आती है, बीटीसी 36,400 पर भी ट्रेड कर रहा है, 36,250 वाला एरिया इसने टच किया बीटीसी ने।
तो मूवमेंट नीचे की तरफ है। यहाँ पर अगर इसकी प्राइस थोड़ा सा फाइव सिक्स वाला एरिया जो है, दो तीन बार इस एरिया को इसने हिट किया है और वहाँ से हमें बाउंस बैक देखने को मिला है। तो या तो आप यहाँ ये चीज़ देख सकते हैं कि जो नाइन थर्टी की क्लोजिंग है बीटीसी की, वो कहाँ पर होती है। अगर वो thirty six thousand four hundred से ऊपर होती है तो वेल एंड गुड है, और इससे नीचे सपोर्ट जो है वो थर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड है बीटीसी को, ऑलमोस्ट एक अच्छा खासा। लेकिन थर्टी सिक्स से ऊपर होती है तो बहुत अच्छा है। अगर रिट्रेसमेंट देखने को मिलता है तो आपको इसकी प्राइस में थोड़ा रिट्रेसमेंट देखने को मिल सकता है। तो आप यहाँ पर ऑलमोस्ट फाइव सिक्स या फाइव फाइव वाले एरिया पर आपकी एक अच्छी यहाँ पर एंट्री रहेगी। अभी भी एक अच्छी खासी डिप के अंदर है, यहाँ पर भी आप बाई कर सकते हैं, लेकिन फाइव सिक्स का वेट कर सकते हैं आप नाइन थर्टी की क्लोजिंग तक, हो सकता है वहाँ तक प्राइस आ जाए। फाइव सिक्स के बाद नीचे की तरफ आप, आपको यहाँ पर जो बाइंग बाई करना है वो ऑलमोस्ट जिस अमाउंट से आपको, आप जितना अमाउंट आप लगाना चाहते हैं उसके ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट अमाउंट से बाई करना है। और नीचे की तरफ अगर और आता है, एरिया हिट करता है, तो आप एक बाई लिमिट फाइव थ्री वाले एरिया पर और फाइव वन वाले एरिया पर लगा कर रखें। एकुमुलेशन बहुत ज़रूरी है, अगर नीचे की तरफ आता है तो आपको एकुमुलेट ज़रूर करना है। ऊपर ऊपर की तरफ आपके टारगेट्स यहाँ पर क्विक टारगेट की मैं अगर बात करूँ तो एज अ ट्रेडर अगर आप एंट्री लेते हैं तो यहाँ पर एज अ ट्रेडर में आपको टारगेट बताऊँगा, और लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से भी, शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से भी। एज अ ट्रेडर अगर आप फाइव सिक्स वाले एरिया पर एंट्री लेते हैं, ऊपर की तरफ जो हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है zero point zero seven five वाला एरिया, ये वाला एरिया यहाँ पर इसको एक अच्छा खासा रिजेक्शन एरिया है, एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस एरिया है। इससे ऊपर डेली क्लोजिंग करता है, दो तीन बार इस एरिया को इसने ट्राई किया है, इससे ऊपर डेली क्लोजिंग करता है तो ये एरिया इसको सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो क्विक टारगेट यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट थर्टी फाइव परसेंट का समथिंग का प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो इस एरिया तक आप एज अ ट्रेडर अगर आप एंट्री लेते हैं तो इस एरिया पर आप एग्जिट हो सकते हैं। इसके बाद ऊपर की तरफ फिफ्टी डे का जो मूविंग एवरेज है ऑलमोस्ट zero point zero nine one वाला एरिया, ये वाला एरिया इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। और देखिए जो मूविंग एवरेजेस रहते हैं वो आपको ध्यान रखना है, अगर इनसे नीचे डेली क्लोजिंग होती है तो ये रेजिस्टेंस की तरह काम करते हैं, और अगर इनसे ऊपर डेली क्लोजिंग होती है तो ये सपोर्ट की तरह काम करते हैं मूविंग एवरेजेस। तो ये चीज़ें प्रीवियसली इस एरिया को इसने सपोर्ट मेंटेन किया था, तो नाइन वन वाला एरिया सपोर्ट मेंटेन करेगा। उससे ऊपर की तरफ अगर हम बात करें तो ऑलमोस्ट वन वन वाला एरिया जो है <clears throat> one one zero point zero zero point one one four वाला एरिया, ये वाला एरिया यहाँ पर उसके बाद ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर ये वाला एरिया, यहाँ पर इस एरिया से दो तीन बार रिजेक्शन देखने को मिला था, वन थ्री फाइव वाला एरिया, तो ये वाला एरिया यहाँ पर रिजेक्शन देखने को मिलेगा। फिर अपना जो प्रीवियस हाई है वो वाला एरिया। तो शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से यहाँ पर अगर आप एंट्री लेते हैं दो तीन महीने चार महीने का अगर आपको पर्सपेक्टिव है, तो आप इस वाले एरिया तक ऑलमोस्ट फिफ्टीन टू सेवेंटी सेंट वाला एरिया देख सकते हैं। वहाँ तक आपको एक अच्छा खासा 200 से लेकर 300 परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिलेगा। और लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव है तो यहाँ से ऊपर की तरफ आप ऑलमोस्ट फिफ्टी सेंट वाला एरिया देख सकते हैं। फिर जो भी आपका होल्डिंग पीरियड है वन ईयर टू ईयर जो भी इन्वेस्टमेंट एरिया है वहाँ तक आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें, प्रॉपर रिसर्च करें, प्रॉपर लर्निंग के साथ ही यहाँ पर मार्केट में उतरें और प्रॉपर आपका रिस्क मैनेजमेंट और स्टॉप लॉस वगैरह ज़रूर रखें। कितना आप रिस्क मैनेज कर सकते हैं, कितना स्टॉप लॉस मैनेज कर सकते हैं, कितना लॉस मैनेज कर सकते हैं, सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर बाय करें। यहाँ पर हम कोई financial advice नहीं दे रहे, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ से। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.